lotus यानी कि कमल पूरी दुनिया में सबसे मशहूर फूलों में माने जाते हैं। आज की SansarGreen की इस वीडियो में हम इसी कमल फूल की अलग-अलग किस्मों यानी कि वैरायटीज़ के बारे में आपको बताने जा रहे हैं। यह एक ऐसा जलीय पौधा है जो ना सिर्फ देखने में खूबसूरत होता है, जीवनदायी भी है। यह ना तो जलीय जीव को ना ही पर्यावरण को कोई क्षति पहुंचाता है, इसीलिए हिंदू बौद्ध धर्म में इसका बहुत ऊंचा स्थान इसे प्राप्त है। तो शुरुआत करते हैं सैक्रेड लोटस या पवित्र कमल पुष्प से, जो भारत का राष्ट्रीय फूल भी है। बोटानिकल नाम इनका Nelumbo nucifera है। चूँकि ये कीचड़ वाले पानी में भी उगते हैं और इनकी पत्तियां हमेशा साफ होती हैं क्योंकि इन पर गंदगी नहीं टिक पाती, वैक्सी लीव्स होते हैं और फूल भी पानी की सतह से काफ़ी ऊपर खिलते हैं। ये पवित्र माने जाते हैं। पूरे एशिया में ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। इन फूलों का रंग गुलाबी होता है और आकार काफ़ी बड़ा होता है। फूल तेरह इंच डायमीटर तक के हो सकते हैं, यानी सच में आकार में काफ़ी बड़े होते हैं। कई बार फूलों का रंग काफ़ी हल्का गुलाबी होता है और इनके सभी हिस्से इस्तेमाल लायक होते हैं, और जैसे कि रूट्स, पत्ते, बीज, तना और सब कुछ खाने में भी इस्तेमाल होता है, हो सकता है। उनसे अलग अलग तरह के स्नैक्स बनाए जाते हैं, कमल ककड़ी की सब्जी बनाई जाती है, कमल गट्टा, कमल ककड़ी, कमल के बीज, कमल के फूल सभी एडिबल होते हैं, यानी पोषण देने का ही काम करते हैं, इसलिए भी इन्हें पवित्र माना जाता है। अब बात करते हैं कमल की दूसरी सबसे पॉपुलर किस्म नील कमल की। ये मूल रूप से दक्षिण एशियाई फूल हैं, लेकिन कमल से इनका कोई लेना देना नहीं है। इनका नाम नील कमल जरूर है, पर यह कमल की किस्म नहीं है। यह वाटर लिली है, इसीलिए आप अंग्रेजी में जो नाम देख रहे हैं वह ब्लू वाटर लिली है, ना कि ब्लू lotus है। ये एक्वेटिक प्लांट ही हैं, यानी कि पानी के पौधे हैं और इनको आप 10 से 20 इंच के बिना छेद वाले गमले में लगा सकते हैं, पानी के टब में लगा सकते हैं। टब के नीचे तले में आपको दो से तीन इंच मोटी मिट्टी की तह रखनी पड़ेगी, जिसमें इनके जड़ या इनकी गांठें डेवलप होंगी। पौधा और इसके पत्ते पानी की सतह पर रहेंगे और फूल भी पानी की सतह से ऊपर ही आएंगे। इनके पत्ते कमल के पत्तों से थोड़े अलग होते हैं, पर फूल आमतौर से नील कमल के ही नाम से जाने जाते हैं। इनकी नीली, बैंगनी और गुलाबी किस्में भी मिलती हैं।
ये फूल देखने में बेहद खूबसूरत होते हैं। इनमें पंद्रह से ज़्यादा खूबसूरत पंखुड़ियाँ होती हैं और फूल सुगंधित या सेंटेड होते हैं। भारत में इनको भेंटवास नाम से भी जाना जाता है। मोमोबोटन, यह कमल फूल की एक दूसरी किस्म है जिसका आकार सैक्रेड लोटस से थोड़ा छोटा होता है। फूलों की रंगत थोड़ी और ज़्यादा गुलाबी होती है, यानी सैक्रेड लोटस से इनका रंग गहरा होता है। पंखुड़ियाँ ढेर सारी और चौड़ाई में थोड़ी कम होती हैं। ये भी ढाई से तीन फुट तक के पौधे होते हैं और छोटे पॉन्ड या छोटे आकार के पॉट्स में भी इनको आसानी से ग्रो किया जा सकता है। जहाँ तक इनके खिलने की बात है, इनका ब्लूमिंग पीरियड लंबा होता है, यानी साल में ज़्यादा महीने और दिन में ज़्यादा घंटे ये फूल खिले रहते हैं। इनको भी बीज से या कंद से दोनों ही से उगाया जा सकता है। मोमोबोटन को ऑर्नामेंटल पर्पस से ही उगाया जाता है। इनको आप इंडोर भी रख सकते हैं और घर के इंटीरियर को खूबसूरत बना सकते हैं। ये एडिबल नहीं होते हैं। अमेरिकन लोटस, यह कमल के पीले रंग की फूलों वाली किस्म है जिसे आमतौर से लोग वाटर लिली समझ लेते हैं। यह वाटर लिली नहीं है बल्कि खूबसूरत पीले रंग के कमल की ही एक वैरायटी है। इनके पौधों का आकार तीन फुट या उससे भी ज़्यादा हो सकता है। पेटल्स बीस से ज़्यादा होते हैं, काफ़ी खूबसूरत पंखुड़ियाँ होती हैं और इन फूलों में सुगंध नहीं होता है। ये कमर्शियली उगाए जाते हैं खूबसूरती की वजह से। जब वाटर लिली बार-बार चर्चा में आ रहे हैं तो हम आपको वाटर लिली भी दिखा देते हैं। ये कमल जैसे दिखते ज़रूर हैं, पर अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको फ़र्क नज़र आएगा। कमल के फूलों में जो बीच में उभार दिखता है, जो बाद में कमलगट्टा बनता है, वो इन फूलों में मौजूद नहीं होता है। इनमें बड़े आकार के बीज भी नहीं आते हैं जैसे कमल के फूलों में आते हैं। हाँ, ये खूबसूरत ज़रूर होते हैं और कई सारे रंगों में आते हैं, इस वजह से इनको उगाया जाता है। ये निम्फिएसी फैमिली के फूलों वाले पौधे हैं और ये वाटर लिलीज हैं और पानी में ही उगते हैं। किस्मों के आधार पर इनमें आपको फूलों के कई सारे रंग और आकार मिल जाएंगे। इनकी पत्तियां पानी की सतह पर तैरती रहती हैं, ना कि कमल की तरह पानी की सतह से ऊपर उठी हुई होती हैं। अब बात करते हैं कृष्ण कमल की। दरअसल यह कमल की किस्म नहीं है, बस इनका नाम ही कृष्ण कमल है।
ये पैसिफ्लोरा कहलाते हैं, बोटानिकल नाम इनका पैसिफ्लोरा है। इनकी बहुत सारी किस्में होती हैं। वाइन वाला ये पौधा होता है, ये वाटर प्लांट नहीं है, ज़मीन पे लगाया जाता है और इनमें बड़े आकार के फल भी आते हैं। अपनी विशेष संरचना की वजह से इन्हें राखी फूल भी कहा जाता है, क्योंकि देखने में कुछ हद तक ये राखी जैसे दिखते हैं। आमतौर से ये फूल बहुत बड़े आकार के होते हैं और तीन से चार इंच तक का इनका डायमीटर होता है। इनके फल एडिबल होते हैं, यानी खाने लायक होते हैं। पके हुए फल बड़े चाव से लोग खाते हैं। प्रोपगेशन की जहाँ तक बात है तो कटिंग से और फलों से निकले हुए बीज से, दोनों से ही इसे उगाया जा सकता है। कृष्ण कमल देख लिया तो अब ब्रह्म कमल देख लेते हैं। इन फूलों को अक्सर ब्रह्म कमल कहा जाता है। मैं पहले ही स्पष्ट कर दूं, ये वास्तविक ब्रह्म कमल नहीं है। वास्तविक ब्रह्म कमल हिमालय की वादियों में उगते हैं। ये एपिफाइलम ऑक्सीपेटालम है, जिन्हें अक्सर ब्रह्म कमल भी कहा जाता है। ये दरअसल कैक्टस की एक वैरायटी है। ये फूल अक्सर रात में खिलते हैं। फूलों का आकार 30 सेंटीमीटर लंबा और 17 सेंटीमीटर तक चौड़ा होता है। ये खुशबू वाले फूल होते हैं, रात के समय खिलते हैं। इनकी कल्टीवेशन आसान होती है। बहुत तेज़ी से ये पौधे ग्रो करते हैं। फूलों के खिलने के बाद इनमें फल भी आते हैं जिनमें बीज होते हैं। इनकी प्रोपगेशन कटिंग से या फिर उन्हीं बीजों से आसानी से हो जाती है। चलिए अब आपको डिवाइन ब्रह्म कमल यानी असली ब्रह्म कमल भी दिखा देते हैं। ये फूल ब्रह्म कमल के हैं जो सफ़ेद रंग के होते हैं। इनका बोटानिकल नाम सौसोरिया ओवलाटा है। ये एस्टेरेसी फैमिली के फूलों वाले पौधे हैं। हिमालय की वादियों में ही ये फूल खिलते हैं। ये उत्तराखंड राज्य का राज्य पुष्प हैं। हिमाचल प्रदेश में इनकी स्वतः उपज होती है, खुद ही उगते हैं ये पौधे। भारत के अलावा बर्मा, चाइना और मंगोलिया में भी ये फूल पाए जाते हैं। ये परेनियल होते हैं और तकरीबन एक फुट का इनका पौधा होता है। इनमें मेल और फीमेल दोनों तरह के ऑर्गन एक ही पौधे में होते हैं और ये सेल्फ पॉलिनेट होने वाला फूल है, यानी कि जब आप इसका पौधा अगर लगा पाते हैं तो उसमें फूल ज़रूर खिलेंगे। इनमें आमतौर से जुलाई से अगस्त के बीच में फ्लावरिंग होती है। जब आप फूलों की घाटी देखने जाएंगे उत्तराखंड राज्य में तो आपको वहाँ ये फूल पहाड़ों पर, रॉक्स पर खिले हुए मिलेंगे। स्थानीय भाषा में हिमालय के लोग इन्हें कोन, काफू या वनसेम्ब्रू नाम से भी जानते हैं। अब वैज्ञानिकों ने इन्हें गमले में उगाने का तरीका ईजाद किया है तो इनकी खेती होने लगी है, वरना ये खुद ही उगने वाले पौधे हैं।
SansarGreen हमेशा ही आपके पास नई और अनूठी जानकारियाँ लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी कमल की ये खास वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें। हमें आपके प्रेशियस कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। Thank you for watching.